हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू गीतास टिप्स आज हम बिना धूब के साबुदाना के पापड बनाएंगे इन्हें व्रत में भी खाया जा सकता है और इन्हें बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं तो वीडियो देखने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सब से पहले साबू दाना पापड बनाने के लिए हमने अच्छा गोल दाने का आधा किलो साबू दाना लिया है ये देखिए इस तरह का अब हमने इसे तीन-चार पानी से अच्छी तरह से धो लिया है ताकि धूल मिट्टी निकल जाए धोने से हमारे पापड एकदम सफेद बनेंगे अब इसमें चार बड़े गलास पानी डालेंगे पानी नापने के लिए हमने ये बड़ा गलास लिया है एक दो तीन चार अब इसे गैस पर गरम करेंगे पानी गरम हो गया है गैस बंद कर देंगे और इसे दो घंटे के लिए ढख कर रख देंगे दो घंटे हो गया है देखते हैं ये अच्छा फूल गया है चेक करते हैं ये काफी सौफ्ट हो गया है आब इसे मिक्से में डालकर ग्राइन कर लेंगे ये देखिए इस तरह से अब ये सारा पेस्ट एक बड़े भगोने में डालेंगे मैंने अलुमूनियम का भगोना लिया है क्योंकि इसमें कुछ भी बनाओ जलता नहीं है अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पांच ग्लास पानी डालेंगे चम्चे से चलाते हुए पतला पेस्ट बना लेंगे सारा पानी इकठा नहीं डालेंगे इकठा पानी डालने से गुठलिया रह जाएंगी क्योंकि इसमें डालेंगे पानी नापने के लिए मैंने वही ग्लास लिया है जिससे साब उदाना भीगोते समय पानी डाला था ये देखिए हमें इसका इतना पतला पेस्ट तयार करना है अब इसमें वन टेबल स्पून नमक डालेंगे अगर आप चाहते हैं कि व्रत में भी इसे खा सकें तो आप इसमें फलाहारी नमक डाल लिजिए नमक मैंने कम ही डाला है क्योंकि पापड सूखने के बार इसमें नमक तेज हो जाता है अब इसे पकाएंगे इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे ताकि इसमें गुठलिया ना पड़ें अब इसमें एक बड़ा चम्मच देशी घी डालेंगे आप रिफाइन का यूज़ भी कर सकते हैं ये देखिए ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है इसका कलर भी चेंज होने लगा है ये देखिए इसमें बिल्कुल शीशे के जैसी चमक आ गई है ये पक गया है गैस बंद कर देते हैं इसे पकाने में मुझे करीब 25 मिनट लगे है अभी ये काफी गरम है इसे आदा घंटा थोड़ा ठंधा होने के लिए छोड़ देते हैं इसे बीच बीच में इस तरह चलाते रहेंगे जिससे ये जल्दी ठंधा हो जाए इसे एकदम ठंधा नहीं करना है एकदम ठंधा होने पर पापड फैलेंगे नहीं अब थोड़ा पेस्ट एक बावल में निकाल लेंगे जिससे पापड बनाने में आसानी हो अब एक प्लास्टिक शीट पर इस तरह थोड़ा थोड़ा पेस्ट गिराएंगे प्लास्टिक से पापड निकालने में आसानी होती है ये देखिए मैंने अपने घर की डाइनिंग टेबल पर पापड बनाए हैं इन्हें साथ से आठ घंटे पंखा चला कर छोड़ देंगे थोड़े पापड मैंने अपने घर की छट पर धूप में बनाए हैं ताकि आपको डिफरेंस दिखा सकूँ करीब आठ घंटे पंखे में रहने के बाद ये देखिए ये पापड प्लास्टिक से निकलने लगे हैं इन्हें पलट देते हैं और फिर से इन्हें आठ से दस घंटे के लिए पंखा चला कर छोड़ देंगे ये देखिए पापड सुख गया हैं मैंने इन्हें करीब दो घंटे के लिए इसी तसले में रखकर धूप में भी रख दिया था ताकि ये खराब ना हो अब आप इन्हें करीब एक साल के लिए आराम से स्टोर कर सकते हैं ये देख़े कितने पतले पापड बने हैं आप मेरी उंगलियां भी इसमें से साफ देख सकते हैं ये दूसरे पापड मैंने धूप में बनाए हैं ये भी कितने अच्छे बने हैं बस अंतर सिफ इतना है कि ये जल्दी सूख गय थे और जो पापड पंखे के नीचे बनाए थे उन्हें सूखने में करीब 20-22 घंटे लग गय अगर आप अपार्टमेंट्स में रहते हैं पापड बना सकते हैं अब मैंने तलकर दिखाती हूं तेल गरम करेंगे तेल गरम हो गया है गैस थोड़ा धीमी कर देंगे पापड डालेंगे ये देखिए पापड कितने अच्छे से फूल रहे हैं इन्हें पलट कर इस तरह से निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा तेल नि यह देखिए कितने क्रिस्पी पापड़ बने हैं तो यह पापड़ की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ खुश रहें मुस्कुराते रहें बाई बाई